दोस्तो टीवी सीरियल में काफी सारे बड़े-बड़े अक्टर एंड एक्टरस हैं जिसमें से एक नाम है दिलजीत कौर का जो काफी बड़े-बड़े सीरियल में काम कर चुकी हैं तो आज की वीडियो में इनकी लाइफ इस्टाइल एन बायगोराफी के बारे में बात आपको बता दें यह सलिन भनाओत की X5 भी हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को पूरा देखना अगर बीडियो पसंदा है तो वीडियो को like and share करना अगर आप दलजीत कौर के फैन हो तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना इनका रियल नेम है दलजीत कौर और निक नेम है दीपा और प्रोफिशन से यह एक्टरस और मॉडल है इनका जनम 15 नवंबर 1982 को लुदियाना पंजाब इंडिया में हुआ था और 2022 के साबसे आज इनकी एज 40 एर हो चुकी है और इनका होम टाउन बैंगलोर कनाटिका इंडिय है अब इनकी फिजिकल स्टेटस के वारे में देख लेते हैं तो इनकी हाइड लगबख 5.5 इंचीज है इनका अइकलर ब्लैक और हेखला ब्लैक है और ये नेशनल से इंडियान है और सिंक जो explic ark हैं अब इनके अभूल ने अपने स्कूल की पढ़ाई लोधियाना से की और स दिलजीत को बच्पन से ही एक्टिंग का सौक था और ग्रेजुएशन कंप्रेट करने के बाद इन्हों ने मॉडलिंग करना स्टार्ट किया अब इनके कैलेर के बारे में देख लेते हैं दिलजीत ने 2004 में मिस पूरे कॉंप्रेटिशन में पार्टिस्पेड लिया और ये बिनर बनी उसके बाद इन्होंने काफी ब्यूटी प्रेजेंट जीते जिनके नाम हैं मिस नेवी, मिस मुंबई, मिस महरास क्वीन इसी साल में इन्होंने टीवी में डेब्ई किया मांसा टीवी सीरियल से जो की 2004 में आये था, उसके बाद इन्होंने रात होने को है कैसे ये प्यार है, और CID में भी काम किया और दलजीत को एक्शूल सकसेज मिली, कुलवदू टीवी सीरियल से जिसमें इनका करदार नियती चोवान का था जो साल 2006 से 2007 तक आता था और उसके एक सलवाज यानिकी 2007 में इन्होंने छूना है आसमान सीरियल में काम किया जिसमें इनका करदार सिका का था और हम आपको बता दें दिल जीत ने कापी सारे टीवी सीरियल में काम किया है जिनके नाम है सपना बाबुल का बिदाई सास बर्सिस बहू अदालत इस प्यार को क्या नाम दूँ सुरांगनी जोडे रिस्तों के सुर साबधान इंडिया कालत टीका मा सरसुती कयामत की राद गुडदन तुमसे ना हो पाएगा ससुराल गैंदा फूल 2 तो हमको कॉमेंट करके बताना कि दिल जीत का कौन सा सीरियल आपको बहुत पसंद है और ये आपको कैसी लगती है और इसके बाद इनोंने डांस रियल्टी शोर नचवल ये सीजन 4 में एज़ा कंटेस्टेंट पार्टिस्पेड लिया अपने हस्बेंड सालिन भनोत के साथ और ये बिनर भी बनी उसके बाद ये नचलेवे सरोज खान में भी थी और उसके बाद इनोंने बॉक्स केर्ट लिग सीजन 2 सीजन 3 में एज़ा कंटेस्टेंट पार्टिस्पेड लिया और ये मोस्ट कॉंटरवर्सेल सो बिग बॉस सीजन 13 में एज़ा कंटेस्टेंट आई थी जिसमें ये फर्स्ट बीक में ही एलमिलेट हो गई थी और इसके साथ साथ इनोंने बैप सीरीज में भी काम किया है इनकी फर्स डेपू बैप सीरीज का नाम है बॉस पाप और स्पेशल सर्विस जो की 2019 में आई है और इसके साथ साथ इनोंने म्यूजिक बीडियो में काम किया है इनकी फर्स म्यूजिक बीडियो का नाम है एक्सकरे बरवादियां जो कि इसी साल में आये था जिसमें सिंगर थे अंकित तिबारी और 2021 में ये बेफिकरे रहो म्यूजिक बीडियो में थे जिसमें इनके साथ आसिम रियाज भी थे अब इनकी फैमली से मिल लेते हैं तो ये इनके फादर हैं जो कि प्रॉपेसर से एक रेटायर आर्मी ओपिशर हैं इनकी मदर का नाम प्रीतम कौर है और इनकी दो सिस्टर भी हैं जो कि इंडियन आर्मी ओपिशर हैं जिसमें से फर्स्ट का नाम जतिंदर को और एंट सेकिंड का नाम अमरित ग्रोवर है मैटल स्टेटस देख लेते हैं तो यह डिबोस्ट हैं इनके एक्स हज़रेंड का नाम सालीन भनौत है इनकी मेरिज 9 दिसंबर 2009 को हुई थी और 2015 में इनका डिबोस हो गया इनके सन का नाम जैदेन था बात में इन्होंने चेन करके साराब कर दिया अब इनकी होबी के बारे में देख लेते हैं तो इनको dancing, traveling काफी पसंद है अब इनके favorite things देख लेते हैं तो इनके favorite food हैं तंदीरी chicken, कवाब, favorite actor है Tom Hank, आमिर खान, favorite actress है प्रेंका चोपडा अब इनके house के बारे में देख लेते हैं कि ये रहती कहां पर हैं तो ये अब ये अपनी family के साथ Mumbai महाराश इंडिया में रहती हैं अब इनके car collection देख लेते हैं तो इनके पास car है Mercedes Benz अब इनकी income and sale के बारे में देख लेते हैं तो ये लगवग 90,000 रुपे पर एपिसोड चार्ज करती हैं अब इनकी network देख लेते हैं तो इनकी total network लगवग 5 करोट रुपे है तो ये थी दिल जीत को और की life style वीडियो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को दिल से एक लाइक कर देना थैंक्स पर वाचिंग